दोस्तो T20 वर्ल्ड कप में भारती टीम को चैंपियन बनाने के बाद विराट कोली और रोहित सर्मा ने संजु सेमसन के लिए किया ऐसा जीत लिया करोडों देश्वासियों का दिल रोहित विराट के महान काम के बाद अब खुद संजु सेमसन ने किया है बड़ा खुला सा तो संजु ने रोहित कोली को लेकर क्या कहा है कौन सा भावुक बयान दिया है आईए चली दिखाते हैं उनके बयान का पूरा वीडियो लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक औ पर आप टीम इंडिया के छैंपियन बनते हैं संजू सेंसन बहुत खुज दिखाई दिए खाला कि जब सभी खिलाडी उनके पास नहीं थे तो वह काफी निरास भी दिखाई दिए टीम इंडिया को चैंपिन बनाने के बाद भारती कप्तान रोहिद सर्मा ने संजू सेंसन को देखा उसके बाद रोहिद सर्मा ट्रोफी लेकर सीधे संजू सेंसन के पास गए और उनके हाथ में ट्रोफी पकड़ा दी इतना ही नहीं विराट कुली भी संजू सेंसन के पास आ गए। उन्होंने भी संजू सेंसन को गले लगाया। भारत के इन दोनों ही महान खिलाडियों ने संजू सेंसन के लिए ऐसा करके सब का दिल जीत लिया। और कुछ आ ही नहीं सकता, मैं टीम का हिस्सा तो था, मैंदान में ना सही मैं मैं मैंदान के बाहर टीम का सहयोग कर रहा था, कुछ भी हो मैं खेलूं या ना खेलूं, चाहे जो भी हो हमारी टीम चैंपियन बननी चाहिए और मेरी टीम चैंपियन बन गई है, सच कहूं तो मेर जैसा अब कोई नहीं आने वाला विराड भाइ रोहित भाइ आप महान हो आपको दिल से सलाम है दोस्तो विराड को लिए और रोहिध सरमा को लेकर संजु सैंसन ने दिल झू लेने वाली बात कही है तो आपको क्या लगता है संजू सेंसन को टीम इंडिया में मौका मिलना चाहिए या नहीं आप हमें अपनी राये नीचे दिये गए कमेंट सक्षन में जरूर बताईएगा और ऐसी ही सांदार खबरों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा धन्यवाद